नमस्ते दोस्तों, welcome back to Kaya Foods. तो आज हम आपको सिखाएंगे कि घर पर यमी एंड टेस्टी केक कैसे बनाना है बिना किसी अवन के, बिना किसी एयर फ्रायर के। हम इसे बनाएंगे सुपर हेल्दी वे में और बहुत ही कन्वीनियंट इंग्रेडिएंट के साथ। तो सबसे पहले आपको ले लेने हैं खजूर यानी कि dates, और उन्हें ल्यूक वार्म milk में सोक करके 10 से 15 मिनट के लिए रख लेना है। उसके बाद हम इसे ग्राइंड कर लेंगे। याद रहे, दूध ज़्यादा गर्म भी नहीं होना चाहिए, ज़्यादा ठंडा भी नहीं होना चाहिए। और उसके बाद हम इसमें ऐड करेंगे एक चम्मच jaggery powder. Jaggery powder basically शक्कर का पाउडर, या फिर अगर नहीं है तो गुड़ लो और उसे कद्दूकस कर लो। उसके बाद इसमें मैंने मिलाया है गेहूं का आटा। इसमें हम maida नहीं मिला रहे हैं, इसको हेल्दी ही बनाएंगे। उसके बाद मैंने डाला है इसमें baking soda, साथ में जाएगा ड्राई फ्रूट्स। इस पर आटा डस्ट कर दीजिए तो ये नीचे जाके नहीं बैठते। अगर हम बिना आटा डस्ट करे ड्राई फ्रूट्स डाल देंगे तो जब हम केक टिन में ट्रांसफ़र करते हैं तो वो नीचे जाके बैठ जाते हैं। अब इसमें मैंने मिलाया है थोड़ा सा baking powder और baking soda. तो baking soda और baking powder क्या चीज़ कितनी लेनी है ये सब मैं डिस्क्रिप्शन में भी मेंशन कर दूंगी आप लोगों के लिए। और थोड़ा सा फ्लेवर और कलर जो है वो चॉकलेटी आ जाए उसके लिए हम इसमें मिलाएंगे अपना cocoa powder. और ये हम नॉर्मल आपको किसी भी पंसारी की दुकान से मिल जाएगा। और मैं यहाँ पे बताना चाहूँगी कि ये कम्प्लीटली ऑप्शनल है। अगर आपको चोको पाउडर नहीं मिलाना है तो आप क्या करोगे, एक इलायची को पीस लोगे, उसके जो अंदर के ब्लैक वाले दाने होते हैं ना, तो वो इलायची फ्लेवर केक भी बन सकता है और बहुत ही अच्छा फ्लेवर उसका भी आता है। वो भी मैं ट्राई कर चुकी हूँ, उसे भी जल्दी ही अपलोड करूँगी। उसके बाद हम जो हमारा निवाया दूध था उसे मिला मिला के इसकी कंसिस्टेंसी मैनेज कर लेंगे। और स्टार्टिंग में जब हमने dates पीसे थे तभी उसमें butter ऐड करना था, बट मैं भूल गई थी, तो मैंने अभी कर दिया है। अभी करो चाहे पहले, कोई फ़र्क नहीं पड़ता ख़ास। अच्छे से इसको मिक्स दे देना है। और अगर आपको ज़्यादा टाइट लग रहा है तो इसमें दूध मिलाते रहिए अपनी कंसिस्टेंसी के हिसाब से। ज़्यादा टाइट भी नहीं होना चाहिए और एकदम से फ्लोई भी नहीं रहना चाहिए। कुछ इस तरीके से जैसा स्क्रीन पर दिख रहा है वैसे रहना चाहिए। और उसके बाद एक साइड पे आपको कढ़ाई तुरंत चढ़ा देनी है जब आप सारे ingredients मिला लेंगे, ताकि वो प्री हीट हो जाए। और ये केक टिन लेके इसमें हम घी से इसको ग्रीस कर लेंगे और इसको सेट कर देंगे। और अब इसको कढ़ाई में रख के छोड़ देंगे हम, ऊपर से ड्राई फ्रूट्स सेट कर देंगे और इसको बेक करने के लिए रख देंगे कढ़ाई में। और ऊपर से मैंने एक थाली से ढक दिया है।
अब इसको हमें कम से कम 25 मिनट के लिए बिल्कुल छेड़ना नहीं है और कढ़ाई की जो आँच है वो केवल और केवल मीडियम ही रहनी चाहिए, हाई आँच पे नहीं रखना है, क्योंकि मैंने नीचे इसके नमक भी नहीं डाला है तो मैंने डायरेक्ट ही रखा है इसको स्टैंड के ऊपर बिना किसी उसके। तो 25 मिनट के बाद मैंने इसमें चेक किया तो मेरा केक बनके एकदम तैयार था। मात्र 25 मिनट लगे और ये अच्छे से बेक हो गया। अब इसको डीमोल्ड करने की जो बारी है ना, तुरंत आपको जल्दी नहीं करनी है, इसको आराम से ठंडा होने देना है। आधे घंटे बाद डीमोल्ड करोगे खुद ही बाहर निकल आएगा कुछ इस तरीके से। और अब हमारा केक एकदम रेडी है और इसको हम कट करके सर्व कर सकते हैं। किसी को रेफ्रिजरेट करना है तो हम वो भी कर सकते हैं। और इसके ऊपर आप अगर मेल्टेड चॉकलेट डालना चाहो तो सोने पे सुहागा। अगर रेसिपी पसंद आई है तो please like, share, comment and subscribe. मिलती हूँ जल्दी अगले वीडियो में।